हेलो फ्रेंड, असलाम अलेकुम, वेलकम टू माई चैनल, तो मेरे देखने वाले जहां भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, और अपनी फैमिली के साथ रहें, सो फ्रेंड, जिन्दगी का एक पेच और भी इस वीडियो में एड करेंगे, तो आज कल जितने भी वीडियो ओपलोड हो रहे हैं, काफी अच्छे आ रहे हैं, और आप लोग पसंद भी करते हो, सो फ्रेंड, आप से इतना ही कहना चाऊँगी, कि जो लोग मेरे वीडियो को देखते हैं, तो अपनी फैमिली और फ्रेंड में ज़रूर शेयर किया करें, और उन्हें मेरे वीडियो कर कोई अच्छी सीख मिले मैं इतना ही कहना चाहूंगी वीडियो तो बहुत सारे लोग बनाते हैं लेकिन काम की बाते कोई नहीं बताते हैं और मैं यही कहना चाहूंगी कि जिस जिस घर में यह वीडियो जाए और जो मेरी बाते सुने कुछ अच्छा उन्हें सीख मिले मेरे इस वीडियो से तो वीडियो में फालतू बक्वास मुझे बिल्कुल नहीं पसंद है बस अच्छा ही हम दिखाएंगे और जो लोग अच्छे होंगे मेरी बातों को समझेंगे और सीखेंगे तो देरी ना करते हुए आपका टाइम वेश्ट ना करते हुए चलते हैं इस और बहुत सारे वगयरा गिर गए हैं मुबई में तो यह तूफानी वारिश को देख सकते हैं बड़ा ही डड़ लग रहा था इस तूफानी बारिश को देखकर तो यह हम लोगों ने बहुत दूर से स्जूट किया है लेकिन इतने पेड पौदे हिल रहे थे बहुत तेजी से ही रहते तो बहुत ज्यादा कल बारिश हुई और यह देख सकते हैं सुबा सुबा यह उठ चुके हैं बारिश की वजह से और इनको नाश्ता वगरा बाहर का खाना बहुत पसंद है तो यह देख सकते हैं बाहर के डोसे वगरा लेकर आया है जो कि यह मुझे बिलकुल भी नहीं पसंद है और ये बाहर का खाना, खाने में भी बिल्कुल टेश्टी नहीं होता है, तो मुंबई में कल बहुत बारिश थी और इनका था एक्जाम, तो ये जा रहे हैं अपना एक्जाम देने के लिए अपने दोस्तों के घर, और ये जा रहे हैं नमास पढ़ने तो ये कुछ पहले की क्लिप थी जो अलविदा रोजे की क्लिप थी वही मैं एड़ कर रही हूँ कि अलविदा रोजे के दिन मस्जित में नमास पढ़ाई गई थी और ये लोग पढ़ने भी गए थे तो फ्रेंड आज कल चल रहा है बारिश का मौसम तो इस तरह की कोल्डुन वगरा बिल्कुल ना पियें और मैं दिखा रही हूँ लेकिन घर में बच्चों ने मंगवाया है तो ये पीना अच्छा नहीं है क्योंके सर्दी खासी की वज़े से क्रोना भी हो सकता है और ये मैंने आउनलाइन बिस्किट वगरा मंगवाया था तो बहुत सारी चीजे मैंने मंगवाई थी जो आपके साथ शेर नहीं किया था लेकिन ये बिस्किट मेरे बेटे को पसंद है तो वो मैंने मंगवाया है वही आपके तद शेर कर रही हूँ सो फ्रेंड ये दही वड़े हैं इत के दिन के तो बहुत ज्यादा बन गए थे तो इसे मैंने फ्रीजर में उठा कर कंटेनर में रख दिया था पैक करके और मैं बताओंगी के ये दही वड़े आप कैसे बना सकते सबसे पहले मैंने पानी में बॉयल कर लिया है दही वड़ों को अब मैंने यापे शकर नमक डाल कर दही को बहुत अच्छे से फेट लिया है और इसे हमने काफी अच्छी तरीके से फेटने के बाद इसमें हमने बॉयल किये हुए दही वड़े एड़ कर देना है तो दही वड़े जो बहुत सौफ्ट हो जाते हैं इस तरीके से आप चाहें 15 दिन रख कर भी ये दही वड़े बना सकते हैं तो अब हम इसे सफ करेंगे तो इस तरह से दही वड़े खराब नहीं होते हैं 15 दिन तक भी फ्रेश रहते हैं और ये दही वड़े बहुत सौफ्ट बने थे और खाने में बहुत ही टेश्टी लग रहे थे तो जब अगर आपके दही वड़े बच जाएं तो आप उसे किसे टाइट कंटेनर में भर कर फ्रीजर में रख दे और जब आपका मन हो तो उसे पानी में यानि के बॉयल पानी में आप उसे डाल कर अच्छे से बॉयल कर ले और दही में एड़ करके इस तरह से आप दही वड़े बना सकते हैं तो बिल्कुल मेहनत नहीं है और क्रक्खे वे दही वड़े आराम से आप बना सकते हैं यहाँ पर मैं मसाला एड़ कर रही हूँ तो अख्खा धनिया अख्खी अख्खी मिर्च और जीरा इसे मैंने भून लिया था और इसे मैंने बारिक पीस कर अब मैं इसमें दही बड़े में एड कर रही हूँ और इतनी सारी चीजे डालने की जरुरत नहीं है बहुत से लोग इसमें हरी चटनी, लाल चटनी, कौन-कौन सी चटनिया डालते हैं वो सब बिल्कुल ला डाले, बस इतना ही मसाला एड़ करने के बाद आपके दही वड़े बहुत अच्छे बन जाएंगे, तो मैंने नमक भी एड़ किया है और हरा धनिया, तो अगर दही वड़े की रेस्पी आपको देखना है, तो मेरे चैनल पर जाएं और वहाँ पर मैंने दही वड़े, पूरा वीडियो मैंने बना के बताया, जरूर देखें तो फ्रेंड, आज मैं बनाऊंगी मटन, तो मटन का मैंने गरम मसाला सब इससे रोश्टिट किया है और इसे बारीक पीस लेंगे, और यहाँ पर देख सकते हैं मटन, तो मटन हमारा बन रहा है, तो बन के तयार भी हो चुका है यह सारी रेस्पी मैंने अपने चैनलों पे अप्लोड कर रखी है अल्रेडी, इस वज़े से मैं आपको फुल रेस्पी नहीं दिखाती हूँ क्योंकि मेरा एक चैनल है रेस्पी का, उसी में मैं सब एड करती हूँ, खाना की रेस्पी, तो यहाँ पर आप फाइनल लूप देख सकते हैं मटन का, और यहाँ पर मैं तंदूरी रोटी बनाऊंगी, तो बटर तंदूरी रोटी बहुत अच्छी बनी थी, यानि के बटर नान, तो यह देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है, और हम लोग बाहर से भी बटर नान मगाते हैं, तो इतनी अच्छी नहीं बनती है, जितनी अच्छी यह मेरे घर में बनी थी, और बहुत ही मज़ेदार, तो यह देख सकते हैं, मेरी बटर नान बनके हो चुकी है, ये भी देख सकते हैं, कि मैंने इसमें बहुत अच्छे से बटर लगा दिया है, और ये खाने में बहुत मज़िदार लगी थी, आप किसी भी सालन के साथ खा सकते हैं, और आज हम गए थे मार्केट, तो मैं नहीं गए थी, मेरा बेटा मार्केट गया था, तो ये सब लेकर आ सामान तो यह फ्रूट्स वेजिटेबल तो इस तरह से बच्चों से भी हमें कभी कभी काम करवा लेना चाहिए क्योंकि बच्चे जब बड़े हो जाएं काम पर जरूर लगाएं आप तो पसंद आए लाइक जरूर करना फ्रेंड आपको मेरा यह व्लॉक लगा कैसा व्लॉक पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले और बेल आइकन जरूर क्लिक किया करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और आल पर जरूर क्लिक किया करें ताकि कोई लेटेश वीडियो आप से बिल्कुल भ इस व्लोग के साथ तब तक के लिए अल्लाः आफेश्टी केर बाबाए